हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। बन के देखिए, बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो,
पहला फंदा उतार लेंगे और फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो सीधी आएगी। ये देखिए, ये फर्स्ट रो को हमने सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो, अब सेकंड रो को हमने उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है बैक साइड से। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो, पहला फंदा उतार लेंगे, नेक्स्ट फंदा हमने सीधा बुन लेना है और नेक्स्ट फंदा हमने बिना बुने उतार लेना है। फिर देखिए नेक्स्ट हमने पांच फंदे डबल रोल करके बुनने हैं। तो देखिए एक, दो, तीन, चार और पाँच, ये पांच फंदे डबल रोल करके बुन दिए। फिर देखिए नेक्स्ट फंदा हमने बिना बुने उतार लेना है और नेक्स्ट हमने पांच फंदे डबल रोल करके बुन लेने हैं। सेम प्रोसेस रिपीट करते हुए फ्रंट साइड से अपनी थर्ड रो कंप्लीट करेंगे। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो, अब फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है इसको हमने बैक साइड से उल्टा बुन के उतारना है। फिर देखिए यहाँ पे एक जाली डालेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट हमने इन पांच फंदों को सिंगल कर लेना है। ये पांच फंदे हमने सिंगल कर दिए। अब इन पांच फंदों को एक साथ बुनेंगे और इनसे तीन फंदे बना लेंगे। तो देखिए धागा अपनी साइड, ये देखिए एक फंदा बन गया। फिर धागा पीछे करेंगे, इससे दूसरा फंदा और फिर ये बुन के तीसरा फंदा। तो देखिए ये पांच फंदों से हमने तीन फंदे बना दिए। फिर देखिए यहाँ पे जाली बनाने के लिए एक बार सिलाई में धागा रोल करेंगे। फिर देखिए फ्रंट साइड से जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है इसको हमने बैक साइड से उल्टा बुन के उतारना है।
फिर देखिए यहाँ पे एक जाली डालेंगे तो सिलाई पे धागे को रोल करेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट पांच फंदे हम सिंगल कर लेंगे, एक दो तीन चार और पाँच। इन पांच फंदों को एक साथ बुनेंगे और इनसे तीन फंदे बना लेंगे। धागा अपनी साइड और देखिए इन पांच फंदों को एक साथ बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे तो इससे दूसरा फंदा बन जाएगा और फिर इन पांच फंदों से एक फंदा बना लेंगे। तो देखिए इनसे हमारे ये तीन फंदे बन गए, ये देखिए। फिर देखिए यहाँ पे सिलाई पे धागा रोल करेंगे एक जाली डालने के लिए। फिर देखिए जो फंदा हमारा फ्रंट साइड से बिना बुने हैं इसको हमने बैक साइड से उल्टा बुन लेना है। फिर देखिए सिलाई पे धागे को रोल करेंगे जाली डालने के लिए और नेक्स्ट हमने पांच फंदे सिंगल कर लेने हैं, ये देखिए। फिर इन पांच फंदों को एक साथ बुनेंगे और इनसे तीन फंदे बना लेंगे। तो देखिए एक हो गया, फिर धागा पीछे इससे दूसरा फंदा बन जाएगा और फिर बुन के तीसरा फंदा, ये देखिए। फिर देखिए यहाँ पे सिलाई पे धागे को रोल करेंगे जाली डालने के लिए और एक फंदा उल्टा बुन लेंगे। फिर देखिए लास्ट के फंदे उल्टे बुन लेंगे। तो देखिए बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे और फ्रंट साइड से फिफ्थ रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सिक्स रो। अब सिक्स रो को हमने बैक साइड से उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। तो देखिए एक रो, ये पहला फंदा उतार लेंगे और देखिए यहाँ पे हमने चार फंदे डबल रोल करके बुन लेने। तो देखिए ये हमारा पैटर्न शिफ्ट होने लग गया। ये देखिए ये सेवन्थ रो में शुरू में हमने चार ही फंदे डबल रोल करने हैं। अब देखिए जो नेक्स्ट हमारा ये पांचवा फंदा है, ये जो फ्लावर बना है इसका सेंटर का फंदा, इसको हमने बिना बुने उतार लेना है। फिर देखिए नेक्स्ट हमने पांच फंदे डबल रोल करके बुनने हैं। एक, दो, तीन, चार और पाँच। ये पांच फंदे हमने डबल रोल करके बुन दिए। तो इस बार देखिए हमारा ये फ्लावर देखिए ये जाली के ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। फिर देखिए ये जो फ्लावर बना है इसका जो सेंटर का फंदा है इसको हमने बिना बुने उतार लेना है। फिर देखिए ये नेक्स्ट हमने पांच फंदे डबल रोल करके बुनने हैं। ये देखिए ये पांच फंदे डबल रोल करके आगे, फिर एक फंदा हमने बिना बुने उतारना है और देखिए लास्ट में हमने ये तीन फंदे डबल रोल करके बुन लेने हैं। तो ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट हो रहा था। अब बैक साइड से एट्थ रो देखिए, ये पहला फंदा उतारेंगे और देखिए यहाँ पे हमने तीन ही फंदे डबल रोल किए हैं। तो देखिए इनको सिंगल करेंगे, ये तीन, ये तीन फंदे हमने सिंगल कर दिए और इन तीन फंदों को हम एक साथ बुनेंगे और तीन ही फंदे बना लेंगे। तो एक हो गया, ये धागा पीछे दो और ये बुन के तीन। ये देखिए अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा हमारा फ्रंट साइड से बिना बुना है इसको हमने यहाँ पे देखिए कोई जाली नहीं डालेंगे और इस फंदे को उल्टा ही बुन लेंगे। फिर देखिए ये फंदा उल्टा बुना और फिर यहाँ पे देखिए एक जाली डाल लेंगे। तो सिलाई पे हमने धागा रोल करना है और देखिए नेक्स्ट हमने पांच फंदे डबल रोल कर लेने हैं।
फिर इनको एक साथ बुनेंगे और इनसे तीन फंदे बना लेंगे। ये तीन फंदे बना दिए। फिर यहाँ पे एक जाली डालेंगे। फिर देखिए एक फंदा उल्टा बुन लेंगे। फिर यहाँ पे एक जाली डालेंगे। फिर देखिए लास्ट में हमारे यहाँ पे चार फंदे डबल रोल हैं तो इनको सिंगल करेंगे और इनसे तीन फंदे बना लेंगे। तो ये देखिए बैक साइड से हमारी एट्थ रो कंप्लीट हो गई। एट्थ रो में भी हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा था। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो। अब नाइन्थ रो को हमने सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है फ्रंट साइड से। इस तरह हम अपने पैटर्न को रिपीट एंड शिफ्ट करते जाएंगे। कि बैक साइड से टेंथ रो। अब टेंथ रो को हमने उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब देखिए फ्रंट साइड से इलेवेंथ रो। अब इलेवेंथ रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। तो इलेवेंथ रो को हमने थर्ड रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करना है। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आप हमारे चैनल में नए हों तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.